अध्याय साथ धर्म सुधार और प्रबोधन सन तेरा सो से अठारा सो पिछले अध्याय में हमने देखा कि किस तरह मद्यकाल के अंत में नई सोच और कला गोध का विकास हो रहा था हमने यह भी देखा कि किस प्रकार विभिन संस्कृतियों के आपस में मेल मिलाप से सीखना सिखाना शुरू हो गया था धर्म इन सब बातों से कैसे अचूता रह जाता मदिकाल के अंत में हम व्यापक पैमाने पर लोगों के धर्म और विश्वास में बदलाव देख पाते हैं यह भारत और इसलामी देशों में क्रमशा भक्तिय आंदोलन और सूफिय आंदोलन के रूप में हुआ यूरोप में रेनासा और व्यज्ञानिक करांथी के साथ साथ एक महत्वपूर आंदोलन इसाई धर्म में सुधार लाने का चल रहा था इन सब के बाद यूरोप में एक नया वैचारिक आंदोलन चला जिसे प्रबोधन कहते हैं जिसके अंतरगत तर्क और आलोच नात्मक द्रिष्टिकून का विकास और व्यज्ञानिक सोच का प्रसार हुआ इसका प्रभाव भारत जैसे देशों पर भी पड़ा इन सब बातों को हम इस अध्याय में समझने का प्रयास करेंगे 7.1 धर्म संबंधी वादविवाद और धर्म सुधार मध्यकाल के बारे में यह समाने धारना है कि तब लोग धर्म भीरू थे और धर्माचारियों एवं धर्म ग्रंतों के प्रती अंधुश्रद्धा रखते थे आधुनिक काल में लोगों ने धर्मांधता से निकल कर तारकिक्ता और व्यज्यानिक विचारों को स्विकार किया इस अध्याय में हम इन कथनों का परिक्षन करेंगे